बिग बॉस के घर से निकलकर अब payalmalik पहुंच चुकी हैं अपने घर और वो अपने बच्चों से मिली हैं। तो क्या कुछ हुआ है वहां पर, क्या रिएक्शन रहा बच्चों का, किस तरह वो मिले अपनी मम्मी से और पायल ने क्या-क्या बताया घर पहुंचकर, पूरी बात बताएंगे आपको अपनी इस वीडियो में। तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। ये तो आप सभी जानते हैं ना कि पायल इविक्ट हो चुकी हैं और उसके बाद वो डायरेक्ट घर नहीं गई थी, वो मुंबई में थी क्योंकि उनके बहुत सारे मीडिया सेशन वगैरह थे, बहुत सारे इंटरव्यूज उन्हें देने थे, लेकिन वो सारे काम करके मीडिया को सारा तरह से इंटरव्यू वगैरह देके वो सीधे पहुंच गई एयरपोर्ट। एयरपोर्ट पर भी वो पैप हुई थी क्योंकि अब उन्हें फ्लाइट लेकर जाना है सीधे अपने घर अपने बच्चों से मिलने। यहाँ पर उनके एयरपोर्ट से भी कई सारे वीडियोस सामने आए हैं। payalmalik सारी चीजें शेयर कर रही हैं गाइस, एक छोटे-छोटे मोमेंट भी वो फैंस के साथ शेयर कर रही हैं। यहाँ पर payalmalik ने बताया कि घर से निकलने का उन्हें बहुत ज्यादा दुख है क्योंकि अभी उन्हें और भी अच्छी गेम अपनी दिखानी थी और बाहर आकर जो उन्हें ऑडियंस का प्यार मिला है ना, वो देखकर पायल बहुत ज्यादा खुश है। मतलब उन्हें उम्मीदों से बढ़कर मिल चुका है। इतने कम दिन वो वहां रही, लेकिन हाँ उनकी जो रियल पर्सनैलिटी थी वो लोगों को बहुत अच्छी लगी। जो वो क्विक डिसीजन लेती थी, राइट डिसीजन लेती थी, एक स्ट्रांग पर्सनैलिटी बन के जो उभर रही थी ना, वो बहुत अच्छा लग रहा था लोगों को। और पायल ने खुद इस बात को एग्री किया है कि फैंस का प्यार जो उन्हें मिल रहा है वो सचमुच बहुत ही ज्यादा अप्रिशिएट कर रही थी इस चीज को और इस प्यार सपोर्ट की उम्मीद वो आगे भी करती हैं। आगे पायल ने बताया कि दो से तीन दिन वो मुंबई में ही रही, उन्हें डायरेक्ट घर नहीं जाने दिया, वो मुंबई में रही क्योंकि बहुत सारे मीडिया जो उन्हें सपोर्ट भी कर रहे थे। अब उनकी बारी थी कि वो मीडिया को नाराज ना करें, खुश रखें और सभी को इंटरव्यूज दें। और बहुत सारे इंटरव्यूज पायल के ऑलरेडी आ चुके हैं। हमने भी कुछ बातें जो इंटरव्यू की खास मेन पॉइंट थे वो हमने आपके साथ वीडियोस के जरिए शेयर किए हैं। गाइस नहीं देखा है आपने अभी तक तो चैनल पर जाकर जरूर चेकआउट कीजिए। तो पायल सबसे ज्यादा एक्साइटेड थी बिग बॉस के घर से निकलने के बाद अपने बच्चों से मिलने के लिए। उन्होंने यहाँ पे शेयर भी किया कि जितना दुख मुझे बिग बॉस से निकलने का है, लेकिन उतनी ज्यादा खुशी और एक्साइटमेंट है अपने बच्चों से मिलने का, क्योंकि काफी दिन हो गए और इतने दिन वो कभी बच्चों से दूर रही नहीं है। तो यहाँ पर देखिए एयरपोर्ट पर पहुंचने के लिए बच्चे भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड नजर आए। काफी सारे लोग यहाँ पर पायल को लेने आए थे, लेकिन पूरा का पूरा फोकस बच्चों पर ही रहा। और जैसे ही बच्चों को उनकी मम्मी नजर आई ना, यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट रिएक्शन चीकू का, टोबा का, दोनों ही बहुत ज्यादा एक्साइटेड नजर आए और गोदी से उतर के दौड़ पड़े अपनी मम्मी से मिलने के लिए। यहाँ पर आप पायल को देख सकते हैं, उनके बच्चों को देख सकते हैं, सभी का एक्साइटमेंट भाई नेक्स्ट लेवल है और सभी के जो चेहरों पर खुशी है ना वो बता रही है कि मम्मी कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है उनके लिए। और पायल सभी बच्चों को इक्वली बहुत प्यार कर रही थी।
बहुत ज़्यादा टाइम उन्हें दे रही थी, क्योंकि बच्चे भी काफ़ी छोटे हैं यार, और इतने छोटे बच्चे बिल्कुल मम्मी से और पापा से सभी से दूर रहे तो सचमुच बहुत ज़्यादा बड़ी बात हो जाती है। लेकिन सभी संभालने वाले हैं तो उनके बच्चों को पूरी टीम देख रही थी, उनके जो भी रिलेटिव्स हैं आसपास सभी देख रहे थे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चे किस तरह से चिपके हुए अपनी मम्मी से, चारों बच्चे बिल्कुल पायल को घेर कर बैठे हुए हैं, उनके इर्द गिर्द बैठे हुए हैं और बहुत सारा प्यार पायल उन पर लुटाती हुई नजर आ रही है। मतलब पायल को बस यही खुशी है कि वो जल्द से जल्द बच्चों के पास आ गई, अब वो बच्चों को बहुत अच्छी तरीके से संभाल पाएंगी। मतलब सुपर वुमन यार हम पायल को बोल सकते हैं, क्योंकि पायल ने यहाँ पर बच्चों से मुलाकात की, उसके बाद भी वो सीधे घर नहीं गई हैं गाइस, वो अपने काम जहाँ पर उनके काम वगैरह चलते हैं वहां पर गई, अपनी वर्क प्लेस पर गई हैं और जो भी उन्हें देखना था, जो काम वो लोग अधूरा छोड़कर आए थे तो उसकी क्या प्रोग्रेस है वो वहां पर पहुंची और सारे काम की देखभाल कर रही थी। मतलब पायल बहुत Emotional तो है ही, वहीं दूसरी ओर बहुत स्ट्रांग भी हैं। जिस तरह से वो बच्चे घर संभालती हैं, हस्बैंड संभालती हैं, गोलू के लिए एक अच्छी इंस्पिरेशन को वो दे, देती हैं, उसी तरह से वो बाहर की चीज़ों को भी संभालती हैं, अपने काम को संभालती हैं। और यही Armaan Malik भी कह रहे थे कि पायल अगर बाहर जाएंगी तो वो सब कुछ संभाल लेंगी, और यहाँ पर पायल वो करती हुई नजर आई, सबकी उम्मीदों पर खरी उतरती हुई नजर आई। तो यस गाइज, ये थी एक छोटी सी अपडेट पायल को लेकर और उनके बच्चों का क्या रिएक्शन रहा जब वो उनसे मिली। तो आपका इस पर क्या है कहना, कमेंट में आकर हमें ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और बिग बॉस के घर की हर live अपडेट हम आपके साथ शेयर करते हैं, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि कोई भी अपडेट आप मिस ना कर सकें। Thanks for watching guys.